तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एक webex मीट के लिंक में अपने cgschool.in के लिंक को मर्ज करके watsup में कैसे भेज सकते हैं। तो पहले उसके लिए आपको एक मीटिंग बनाना होगा। तो चलते हैं हम webex मीट में और कोई भी एक सिंपल सी मीटिंग बना लेते हैं आपके एग्जाम्पल के लिए। तो यहाँ पर से हम प्लस की बटन को क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम एक नया मीटिंग बना लेंगे। तो ये देखिए, ये एक मीटिंग बन गया है। हम मीटिंग को 5 जुलाई के लिए कर लेते हैं और ड्यूरेशन हम 45 मिनट्स कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने मीटिंग को शेड्यूल कर दिया है। तो मीटिंग शेड्यूल्ड होने के बाद हमें अब इस मीटिंग को शेयर करना है अपने watsup में। कुछ यहाँ से आप इसको शेयर कर सकते हैं। शेयर करते हैं हम watsup में। तो ये देखिए, हम कुछ इस तरह तो ये अब हमने इसे शेयर कर दिया है। अब शेयर करने के बाद हमें इस लिंक को थोड़ा देर टच करना है तो लिंक कॉपी हो जाएगा। लिंक को कॉपी करने के बाद अब हमें जाना है गूगल में और सर्च करना है cgschool.in। तो cgschool.in सर्च करने के बाद आपको जाना होगा शिक्षक पंजीयन में। शिक्षक पंजीयन में जाने के बाद अब आपको यहाँ पर पहले आपको लॉगिन करना होगा। तो ये देखिए, लॉगिन होने के बाद अब हमें मेनू में जाना है। मेनू में जाना है के बाद शिक्षक के कार्य में जाना है। शिक्षक के कार्य में जाने के बाद अब आपको ऑनलाइन क्लासेस में जाना है। ऑनलाइन क्लासेस में जाएंगे अगर आप तो आपके सामने कुछ इस तरीके का वेब पेज खुलने लगेगा। तो जब तक ये वेब पेज खुल गया है तो अब यहाँ पर आपको अपने कक्षा चुनना है। तो कक्षा मान लीजिए हम लोग चुनते हैं, कक्षा पाँचवीं चुन लेते हैं हम। अब कक्षा पाँचवीं चुनने के बाद ये फिर से लोडिंग लेगा और आपसे आपसे पूछेगा पाठ चुने। तो ये देखिए, ये कुछ लोडिंग ले रहा है। ये देखिए, ये लोड होने ही वाला है और ये लोड हो गया। अब आपको विषय चुनना है, तो विषय हम चुन लेते हैं अंग्रेजी। फिर से ये लोडिंग लेगा और फिर आपको पाठ चुनने के लिए बोलेगा। तो ये लोडिंग ले रहा है। अब लोडिंग लेते लेते अब बोलेगा पाठ चुने। तो देखते हैं ये लोड हो रहा है तब तक।
हाँ ये देखिए, अब ये पार्ट चुने बोल दिया, तो अब हम चुने पार्ट चुनेंगे, तो ये द बलून मैन चुनते हैं हम। उसके बाद कक्षा का दिनांक हमको कब लेना है, तो हमने पाँच तारीख का मीटिंग बनाया है तो हम पाँच तारीख ही लेंगे। सेट करने के बाद आपको समय लेना है, समय भी हम बारह तैंतीस ले लेते हैं, सेट कर देते हैं। फिर ऑनलाइन क्लास का लिंक बोल रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन क्लास लिंक। तो यहाँ पर आपको थोड़ा देर छू कर रखना है और यहाँ पर आपको उस लिंक को पेस्ट कर देना है। जो आप व्हाट्सअप में कॉपी करे हैं वो लिंक यहाँ पेस्ट हो जाएगा। अब आपको इस बड़े से ब्लू कलर के बटन यानी कि ऑनलाइन क्लास बनाए में क्लिक करना है। इसके बाद आपको दबाने के बाद ये सफलतापूर्वक ऑनलाइन क्लास बन गया बोलेगा। उसके बाद अब आपको यहाँ पर एक बहुत ही छोटा सा व्हाट्सअप का बटन दिख रहा होगा, ये देखिए। तो इसी बटन में आपको क्लिक करना है कुछ इस तरीके से, और उसके बाद इसे आपको व्हाट्सअप में शेयर कर देना है। जैसे कि मैं अपने फ़ोन में शेयर कर लेता हूँ, ये देखिए। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको दो लिंक्स मिल जाएंगे। एक तो ये वाला लिंक, ये देखिए, जो कि हमने बनाया था सिस्को webex से, और एक ये वाला लिंक जो कि हमने बनाया है cgschool से। तो अब इन दोनों लिंक को हमें मर्ज करके भेजना है। तो मर्ज कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। पहले तो आपको इस जो सिस्को वाले लिंक है उसको सेलेक्ट करना है और ये ऊपर थ्री डॉट्स से आपको इसे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ नीचे जहाँ से हम मैसेज भेजते हैं वहाँ पर इसे पेस्ट करना है। अब ये पेस्ट हो जाने के बाद हमें एक लाइन नीचे आना है, दो लाइन नीचे आना है। उसके बाद हमें यहाँ लिख देना है लिंक फॉर cgschool. उसके बाद हमें एक लाइन नीचे आना है और अब हमें ये देखिए, ये जो हमने cgschool का लिंक बनाया है, ये देखिए ये वाला, इसे हमें थोड़ा देर टच करके रखना है तो ये लिंक कॉपी हो जाएगा। लिंक कॉपी होने के बाद आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। उसके बाद आपको सेंड कर देना है। तो ये देखिए, ये हमने पूरा लिंक बना लिया। पहले तो ये जो है ये है उसका सिस्को webex का, और ये जो है ये cgschool का लिंक है। इसमें आप और भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि देखिए मैं इसे ही कॉपी कर लेता हूँ डॉट से, ये कॉपी हो गया। अब यहाँ पर हम इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आप देखिए यहाँ पर सिर्फ यू आर एल लिखा है, है ना। तो यू आर एल की जगह हम लिख लेंगे link for Cisco WebEx, link for Cisco WebEx.
ये देखिए, फिर इसे हम सेंड कर देंगे। तो अब देखिए ये अच्छे से हो गया। तो ये देखिए, ये मीटिंग टॉपिक दे दिया सब, मीटिंग नंबर भी दे दिया, लिंक फॉर सिस्को webex भी दे दिया। अब यहाँ से आप इसे अपने ग्रुप्स में फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो ये था जिस तरीके से हम मीटिंग बना सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे इसकी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ।